नमोन महां सेवुसी इति पाठ्य पृस्तरकस्य अनुश्रिक्षने धवताम पेक्षात्राणां श्वावताम अध्यवयं नूतनम पाठ्यम पाठिस्यामा पाठिस्य नाम अस्ति जटायो हो सोय। सभी साथ नुह रमायद नुπάत्र हैं जो कि इसके बारे में सीता के बारे में बताते हैं रामजी को कि रावण ही आई जो आपकी पद्ने को हरके ले गेया है। लेकिन किस्वां नि युदं एक पस्मय्ब विकष्ण होका थी हृञत बोई जिदना है थी कि गलत कारे को रोका जाए आज इस चीज की कमी है ठीक है लोग गलत कारे को देखते हैं तो वीडियो बनाते हैं ठीक लेकिन तो ऐसी इस्तिति से बचने के लिए हमें इस पाठ को पनदा चाहिए किस प्रकार से शीता जी को ले जाते हुए जब रावण शिताजु को ले आ रहा रहा था और किसने देखा जटाईू ने यह को आवाज सुनी उस कर्वकुकार को सुना तो जाकर के विडियो नहीं बनाया उनने या केवल देखता नहीं रहे वो जाकर के लड़े उनको पता था के रावन उससे बहुत अधिक सत्तिमान है बलवान है फिर भी लड़े अंत तक लड़े जब तब उनका पंखन लड़े तक लड़े लेकिन लड़े उनने अपने यथा सामर्थ उनको छुडाने का प्रयास किया तो ऐसे वीर जो थे जटाईू ठीक है पक्षिराज जटाईू उनके वीरता के बारे में यहा कथा ग्रंत यहा जिसमें जटाईू और रावन के विरत होने के लिए कहते हैं रावन की अपरिवर्तित मनुवर्ति को देख वे उस पर भयालाणक आक्रमन कर देते हैं महावले जटाईू अपनिक तीखे नखुन तथा पन्जू से रावन के सरीर में अनेक घाव कर देते हैं तथा पन्जू के प्रहार से उनके विशाल धनुष को खंडित कर देते हैं धनुष तूट, तूटे धनुष मारे गए अस्मो और सान्थी वाला रावन विरत हो करके यानिके रथ से विहीन हो करके प्रत्री पर गिरे पड़ता है कुछी ही क्षणुबाद प्रोधान धरावन जटायों पर प्रान भातर प्रहार कर देता है परंतु पक्षिश्ट जटायों उससे अपना बचाव कर उस पर चंचुप प्रहार कर देता है चौच का प्रहार करते हैं उसके बाएं भाग की दर्शूं बुजायन को शतर पिक्षत करते हैं ऐसे महान जटायू के स्वर्य की गाथा को जो कि क्या पुन रूप से आदी कभी महा कभी महर्शी बालू की प्रणीद रामायन की अर्विकांडे से लिया गया है यानि कहीं किसी द्वारा भी का गया है जिस सफुन मूण प्रती हे रामायन की अब необходимо कुँफा की चलता नी है ??? जिसमें सीता जी को सुन कर के कानृचा जठा-सम्भव रावण से पहले उसको समझाते हैं P-ictsip बादसनी मानता तो फिर मार सेफ को समझाने का प्रियास करते हैं तो पहना स्लोक है सातदा करुणा वाचो विलपंती शुदुखिता वनस्पति गतं गृद्धं ददर्शायत लोचना तो ऐसी करुण पुकार करती हुई माता सीता को जब हर ले जाता है राक्ष सेंद्र जो रावण है ये बैक्ग्राउंड क्या होता है इसके पीछे लालच चलालच क्या है कि असंभवम हेम अम्रगस से जन्माँ यानि कि हम सभी जानते हैं राम जी भी जानते थे सीता जी भी जानते थे क्या जानते थे कि असंभव है किसका होना हेम अम्रगस से जन्माँ यानि कि श्वरण ब्रग का जर्म होना असंभव है लेकिन तथापि राम लुलुभे ब्रगाया यानि कि उनको लोग दिलाया गया सीता जी के द्वारा इसके लिए उस हिरन को पकड़ने के लिए कहती है सीता जी कि मुझे यही हिरन चाहिए और राम जी उस हिरन को सीता जी के कहने पर फ़कड़ने के लिए जाता है तब तक वही हिरन एक हे राम वो रहा हे लक्षमन की आवाज करता किन फ्यक्तर सिता जी में चाहता है ऑर पर आपने की प्र climbing करता फ। क्रित करना चाहता था तो चल्च में तो हम सी तर ने आप सब्सक्राइब को पकड़ने के लिए जब राम जी चले जाते हैं उसके पीछे पीछे राम जी की उस प्रणुपकार को सुनकर के है लक्षमा इस प्रकार की आवाज सुनकर के और लक्षमा जी को जब सीता जी जित करती है कि लक्षमा आप जाओ मुझे छोड़ दो यहीं पर ठीक हूँ यहां पर सुरक्षित हूँ बस आप राम जी को बचाओ साइद उनको कोई कष्ट है को कष्ट में आपको पुकार रहे हैं लाग मना करने के बावजूद भी कि भाय रहती हैं लक्षमा जी जाते हैं और होता नुस्यक्षन जो रावण है वह सादु कभेस मना करके विखषा राचेंग करता है लेकर के ऐसी सिता जी आतूर होती है ति कुए मैं बंधन की विखषा नहीं लेता आपने यह बंधन बना रखा है इस बंदन से बाहर आके विख्षा दो तो मैं आपकी विख्षा लूंग तो सीता जी समझ नहीं पाती है उसके उस सड़यंत्र को जैसे ही उसक क्योंकि अगर उसके अंदर जाता रावन तो जल के भस्म हो जाता बले ही वो कितना ही ज्यानी सक्ति सारी था लेकिन पर लक्षमंत रिखा तो उसको बाहर मुझाने के रहा है तो उसको बार को बाहरने के लिसपार को हर्ण कर пока है लेकिं कोई होता ही नहीं, उसकी पुकार सुन्दे के ये, लेकिं उसे क्षण जब आधे रास्ते में पहुँचे होते हैं, तो जब उसको रावण हरके ले जा रहा था、 करुणवचन 時候 से विलबंती सुदुक्धता रोती हुई सुदुक्धता बहुत दुखी वरस्पति गदम गृध्धम यहने कि वरस्पतियू में छिपे हुए है गृध्ध जो जटायू राज तिकपक्षिराज जटायू ददर्सायत लोचना यहने कि उस सीता ने जिस सीता को कौन रावण हरके ले जा रहा है जो दुखी है जो रो रही है ऐसी सीता ने आयत लोचना यहने कि आसा भरी दृष्टी से वनस्पति गतम गृधं यानि कि यूद्ध को गरुडब को गरुड़ को दधर्शव देखा फिर उसने क्या कहा कि पुकार गरी सब को तो पुकारी नहीं दिसी था तो उन्हें निकात कि हो सकता कि जटायों ही मेरी बात सुन दोड़ा ये इन से दढ़ ले आप ये मुझे छुड़ा ले इस प्रटार की बात कही तो क्या कहा कि जटायो पस्यमामारिया रियमाना नाथवार अनेन राक्षा सेंद्रेणां करुणं पापकर्मनां तब सीथा कहते हैं कि हे जटायो मामपस्यम मुझे सीथा को देखो कैसी रियमाना नाथवत मुझ को अनातूं की तरह जो दे जाया जा रहा है, इस दुष्ठ के दवरा, इस राख्शाषेंद्न का जो स्वामी है, कौन? रावण, के दवरा मुझे ले जाती हुमी शीता को, देखो, आल्या, मुझे करुणा भरी जो सीता है को देखो जिसके करमना इस बॉज दूसरी की पत्नि को बंध कर Нुट रहा है एसे राक्षजहेंग्रन को रोको आर मुझे तेखो मेरी और तुटि डालो मुझे तु देखो ते लिव आवास को सुन रहे होंगे आप इस प्रकार से कहा। फिर क्या हुआ कि तम सब्दम अवसुपतस्तू जटायू रधसुस्रुवे निरीक्षरावणंचिप्रम वैदेहिंचाद दर्षशा। तो फिर क्या होता है कि तम सब्दम अवसुपतस्तू तो इस सब्दम करके कौन यह जच्ण सब्दम व्याCR कilo अभितमठ्यम में बैठे हुए थे पॉद्वों के बीच में बैठे हुए जटाईं थे अवसुपतस्तू यानिकी उस सब्दम को सुन करके पहचाना हुआ सामान करके जटायू अथव सुष्चुवे सब्द क्या है जटायू अधन अथव तो रख से अगे यहां पर क्या है रख भी है अथव मतनल इसके बाद किसके बाद उस सब्द को सुनने के बाद तो बिसर्द से पहरे विसर्द के बाद ऑ हसे जिए बतान तो जटाईू रध तब बना उससरी के से उस सब्द को सुनकर इसके बाद वे की सिता जी ने बोलना बंद कर दिया अपने करण पुरी कर दी तब उसके बाद उसस भूसां के समझ करके सुस्रुवे जाब्धवस्ता में निरीश रावणं चिप्रम मत्तब बहुत जब्दी से उसने उस रावण को देखा जो हर्ण करके सीता को ले जा रहा था थीक वैदेहिं चा ददर्श सह और उसके बार वैदेही विदेहराज की पुत्री वैदेही भकवती सीता को ददर्श देखा थीक तो इस तरीके से तीन स्लोक हमने आज जाने तो अगला स्लोक है अगले में क्या होता है ततहा परवतस्रिंगाभस तीक्ष्णतुंडः खगोत्तमहां वलस्पतिगतास्त्रीवां ब्याजहारा शुभांगिरम तब उसने पहले बात करना चाहिए बात करनी चाहिए उस रावण से क्या कि तत उसके बाद जब उसने उस रावण को जल्दी से देखा उसके बाद सीताची को देखा तो फिर क्या होता है कि तम सब्दम ततहा परवतस्रिंगाभस तीके ततहा मतब उसके बाद परवतस्रिंगाभस मत्तक परवत की स्रिंग मत्तक चोटी परवत की चोटी के समान तीक्ष टुण्डः तीक्ष्ण परवत की चोटी के समान तीक्ष्ण है तुण्डः अक्तब चौच जिनकी ऐसे गिप्द ऐसे गरुद ठीक ऐसे जटाईू खगोत्तमः वाजी संधी तुम्हारे वहाँ है ठीक है क्या है खगोत्तमः तो ख़गा प्लास्व तमभाँ तो कौनसी संथी होगी इसमें ऑ के बाद यदि उ आता है तो संथी हो जाते हैं कौनसी तो कहते हैं कि ततह परवत स्रिम का भाव यदि कि उस समय उसके बाद क्या होता है कि परवत के चूटी के समान पिश्ण है चौच जिनकी ऐसे ख़गू में उत्तम पक्षिव में उत्तम पक्षिव के राजा कौन जटायू उन्हें क्या किया वनस्पति गताह स्रीमान व्याजहारा सुभाम गिरम वनस्पति गताह वनस्पतियों से अलग हट करके स्रीमान व्याजहारा सुभाम गिरम एसे स्रीमान कौन जटायू हू सुभाम गिरम व्याजहारा सुभाम गिरम सुभाम गिरम व्याजहारा सुदर श है चोंच जिन की ऐसे पक्षिराज जटायूने वरस्पतियों से अलग हट करके ब्याजहारा सुभाम गिरम सुन्दर शीवाणी में ब्याजहारा अतब बोला निवर्तय मतिम नीचां छोडँ इस कुपृत्य को छोडँ इस गन्दे कृत्य को छोडँ जिसको तुम परिस्थ्री का गमन कर रहे हो परिस्त्री को क्या कर रो हरण कर रहे हो तो इस तरिग के कुकृति को छोड़तो मतिम निचाम परदारा विमर्सनात याने की पर मत्तक, दूसरे की दारा मत्तक पत्नी विमर्सनात, पता हरन रुपी, यह रहें कि दूसरे के पत्नी को हरण रुपी या जो पुकृत्य है गंदा काम है इसको अभी मतिन नीचाम निवरतया इससे दूर हड़ जा क्यों नतत्समाचरे धीरो कि कोई धीर व्यक्ति को जो धेर सारी व्यक्ति होता है उसको नतत्समाचरे उस पर ये व्योहार अच्छ लग्ति दाले या दूसरी के पत्नी का हरण करके ले जाए जैज़ यदपरोववव अस्य विगर है और ऐसे को प्रतिक न करे जिस्से कि लोग उसकी क्या करें विकर है उसकी निंदा करें ऐसे को नहीं करना चीए झिभरतया मतिन लेचा उंपरदारा भे ऐमरसनार तक यत धन परहा धन अस्य यहां पर कहा देखो आपकी ही यहां पर चुने वाले संदी है पुरूप संदी में क्या होता है सबसे पहले संदी के इसके स्थान पर रौ में और है आप तो हम यहां सबसे में लिखेंगे यतपरोव अब उसके बाद क्या है आथा है तो पिर उसके स्थांट पर विग्रह जाता है और वह समिल जाता है तो जी बन जाएगा यतपरोवस्य तो यहने कि यतपरोवस्य यह ऐसा कोई कुख्रत्य नहीं करना चे गंदा काम एसा तो वीरपुरुज को जो विगर है जिससे कि उसकी बाद में क्या हो निंदा हो तो इसलिए ये निंदनी कारिक परिस्त्री को हरन करके ले आ रहे हो इसको छोड़ो अभी क्यों इस पर लगे हो ठीक है जहां से लाये हो इसको वहीं पहुचा के आजाओ पहले उसके संज्यारी रावन का माणने वाला था राक््षसीं बुद्ध्य दृट बुद्धी है ठीक है तो वो तो अपना हरंड करना चाहता था आप तो इस तरीके से पांच totally का हुने आज आर्टी जाना कल इनने नामायन के अरंड कांड के जटायू पुशंग के हम अगले जो स्लोग है साथ स्लोग उनको फिर जाने ठीक है तो आज के दिना ही कल पुनहा आपके बिज़ो पस्तोंगे तब तक के लिए नमूर महा नमस्कार रहा भवताम दिनम शुभम भूदू